करनाल के वाड अठारा के शांती नगर एकता कोलोनी वेभाट बस्ती के लोगों को नई सिवर लाइनों की सोगात मिली है महापौर रेनुबाला गुपता ने मंगलवार को पारशद हरीश कुमार और कॉलोनी के मोजीज नागरिकों के साथ मिलकर इसकार्य की शुरवात करवाई इस मौके पर नगर निगम से जेई लक्ष शर्मा मौजूद रहे मेर रेनुबाला गुप्ता ने बताया कि गंदे पानी की निकासी के लिए तीनों शेत्रों में कुल 600 मीटर सिवर लाइन डाली जानी है जिस पर अनुमानित 16 लाक रुपे खर्च किये जाएंगे उन्होंने बताया कि यह कारी अगले एक डेड़ महा में पूरे कर लिये जाएंगे घरों से निकलने वाले गंदे पानी शमता अनुसार आठ हिंची मोटाई के पाइप डाले जाएंगे ताकि निकासी अच्छे से हो सके उन्होंने बताया कि सिवर विवस्था में पहले से लगी पाइप लाइने कमजोर और अक्षम हो गई थी उनकी जगे अब नई और मजबूत लाइने लगेंगी ताकि वह लंबे समय तक कार्य कुशल बनी रहे महापोड ने सिवर लाइन कार्य के शुबारंब के बाद यहां के लोगों को बताया कि मुख्यमंत्री हर्याना मनोहर लाल करणाल के सभी शेत्रों में मूल भूत सुवधाएं और पानी वे सिवर जलाइनों के सुद्रड़ी करण के कार्य के लिए कृत संकल्प हैं ताकि शेहर की अबादी को इन सुवधाओं के अभाव से कोई दिक्कत ना आए उन्होंने कहा कि बिजली हो या पानी सिवर हो या निकासी सभी तरह के कार्यों को बहतर बनाय जा रहा है जहां सडकों की जरूरत है वहां सडके भी बनाई जा रही हैं उन्होंने कहा कि इन तीनों शेत्रों में सिवर लाइने डालने के बाद यहां तक की गलियां भी बनाई जाएंगी ताकि लोगों का रहन सहन और जीवन स्तर अच्छा हो उन्हें पूरी सुविदा मिले वार्ड ठारा के पाश्रद हरीश कुमार ने इस अफसर पर सिवर लाइन के कारिये के शुभारंब के लिए मेर का स्वागत एव माभार व्यक्त किया और कहा कि इन कारियों के होने से यहां के लोगों की मांग पूरी हो गई है इस मौके पर नागरिकों विशेशकर महिलाओं ने महा पाउर का फूल मालाओं से स्वागत किया समाचवार एक्सप्रेस की रिपोर्ट एक शें शाद लाद कर निर्मान कारे की बढ़िभी कि वाद के साथ है इसके साथ भाई ने यहां पर शांतीनगर में कोजी वली गली में लोग बड़े परेशान थे हमारे पारशन महुते ने हमारे हरीश बहाई ने यह समस्या लग वे की सामने रखी और इसका अब 16 लाग से काम शुरू होने जा रहा है लगवग 200 मेटर की ये पाइपलाइन है इसके साथ साथ हमारे भाट वस्ते की या एक तक लोनी की भी पाइपलाइन इसके साथ साथ बिछाई जाएंगी लोगों को बहतर सुविधा देने के लिए विशेश तोर पर गलियों में सीवरेज और पानी की विशेश सुविधा हो इसके लिए माने मुख्य मंत्री जी ने हमें बार-बार दिशा निर्देश दिये हैं हम उनी के दिशान निढदेश से अपने स्वेर्वबस्ता प्रिवर्तन और इसके साथ शेहर में सॉंधर्य करन का जो काम करें इसमें लोग हमें बट चड़कर सैयोग करें और यहाँ़ा भी जो काम हो रहा है तो आ नहीं यहार के निवासियों से इफेदन किया है कि वो इस काम को चेक करते रहें और इस काम के बारे में जहां यह दी कोई कामी होता तुमें ज़रूर पता है ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद जबता है जर्डन झाल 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 झाल